pardeepdala और अधिवक्ता हमारे साथ एडवोकेट हैं, क्यों कोर्ट में आए ये और कोर्ट में आके अधिवक्ता बन के करना क्या चाहते हैं? कितना संतुष्ट हैं charkhidadri में नेताओं के विकास कार्यों से और प्रशासनिक अधिकारियों के चाल चलन से और उनके विकास कार्यों से? क्यों सुधारना चाहते हो? क्या जरूरत आपको समाज को सुधारने की?
मेरी बेबाक तरीके से बात को कहने के लिए, इन दादरी के नेताओं से मुकाबला करने के लिए मैंने एलएलबी की, ताकि समाज में मैं अपनी चीज को बेबाक तरीके से कह पाऊं।
प्रशासनिक अधिकारियों का, नेताओं का काम था, वो वकील साथी कर रहे हैं दादरी में। ये पहला वाक्य देखने को मिल रहा है। क्यों आई इस लाइन में? क्या करना चाहते हो? क्यों सुधारना चाहते हो? वो कहते हैं ना, हर घर में रावण बैठा, इतने राम कहाँ से लाऊं। अकेला pardeepdala कहते हैं अकेला चना बाहर फोड़ सकता है, क्या pardeepdala दादरी को सुधार देगा?
जो ये प्रशासन के तक आप सीमित रह-, हो गए हो, इसका जिम्मेवार तो यहाँ के दादरी के नेता हैं। क्यों ना हम नेताओं को ये सबक सिखाएं, क्यों ना दादरी के नेताओं को ये बताएं कि आपकी वजह से ही प्रशासन ढीला है। राजनीतिक जागरूकता दादरी में फैला दूंगा, मेरे पूरे ज्ञान को प्रयोग कर दूंगा, मेरी पूरा ज्ञान यहाँ लगा दूंगा। मेरा मकसद रा-, दादरी की जनता को राजनीतिक रूप से जागरूक करना। कोई दादरी में पैसे बांट के वोट लेना चाहता है, कोई डरा के वोट लेना चाहता है, राजनीतिक जागरूक हो जाएंगे, हम अधिवक्ता सबका डर निकाल देंगे, अपनी मर्जी से अपनी समझ से वोट डालेंगे, दादरी के लिए वोट डालेंगे। दादरी को ग्यारह सौ इक्यानवे से लेकर सांगू धाम झाड़ू सिंह सरदार से लेकर आज जो विधायक हैं, आपको पूरा ऐसे बता दूंगा कि जैसे रामायण बता दूं। नेता ऐसा चुन देंगे जो वादा तोड़ नहीं पाएगा। जनता और नेता में सामंजस्य बिठा देंगे। मिशन के रूप में निकले हैं, कोई एजेंडा नहीं है, किसी पार्टी से कोई मतलब नहीं है, किसी नेता के ढोलकिया नहीं है। हम दादरी के आयाम बदल देंगे। राजनीति दादरी में ये होगा, ये राजनीति होती है दादरी में। दादरी का एमएलए बनने से उसको दस बार सोचना पड़ेगा कि दादरी का चुनाव इस बार बहुत कठिन है, आपको लोगों की बात पे आना पड़ेगा। जिसका कोई सहारा ना हो, जिसको कानूनी मदद की अड़चने, मतलब वो ये कि कैसे मुझे सरकारी मदद तो मिल नहीं रही है, उसको हम फ्री में केस लड़ देंगे। उसके साथ अन्याय हो रहा हो तो हम उसके लिए बिल्कुल तत्पर हैं। मैं एक नहीं हूँ, हमारे बीस तीस चालीस वकील हैं जो उसके लिए खड़े हो जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट तक लड़ देंगे। आप
जिएंगे दादरी के लिए, मरेंगे दादरी के लिए, दिल धड़कता है charkhidadri के लिए।
आप भी गवाह बनोगे इस चीज के। मैं लड़ सकता हूं चुनाव, अग-, न तो मेरे को चुनाव लड़ने से परहेज है, न मेरा कोई साथी लड़े उसकी मदद करने से मुझे परहेज है। सैम करो सो फिक्र पिया जी, इसमें दंग ताना केस, ओ टोटा नफा कर्म का हो से तने उलाना केस।
नमस्कार, स्वागत आपका haryananews24 पे। मैं हूं munnalamba, मेरे सहयोगी हिमांशु लांबा के साथ। हम मौजूद आज charkhidadri, नया जिला बना है haryana राज्य का, charkhidadri जिले में मौजूद हैं और हमारे साथ आज खास मेहमान मौजूद है खास बातचीत में। और बातचीत करें हम उस मेहमान की, pardeepdala अधिवक्ता, अधिवक्ता हमारे साथ एडवोकेट हैं, लेकिन उससे पहले यह अधिकारी भी रह चुके हैं बीएसएनएल में। कई विषयों पे बेबाक तरीके से बातचीत करेंगे। आखिर सेवानिवृत्त के बाद एडवोकेट क्यों कोर्ट में आए ये, और कोर्ट में आके अधिवक्ता बन के करना क्या चाहते हैं? अच्छी खासी लाइफ, लग्जरी लाइफ को छोड़ के क्यों फिर पूरी नौकरी की अच्छी अच्छे खासे पद से रिटायरमेंट है, अफसर के पद से, और फिर कोर्ट में आ गए? तो ये भी एक सोचने वाली बात है। और charkhidadri जिले को लेके भी बातचीत करेंगे, नया जिला बना है और नए जिले में सुई से लेके धागे से लेके और हल्दी मिर्च नमक के चूल्हे से लेके हर चीज़ चाहिए पड़ती है। कितना संतुष्ट है charkhidadri में नेताओं के विकास कार्यों से और प्रशासनिक अधिकारियों के चाल चलन से और उनके विकास कार्यों से। क्या वो वास्तव में सहयोग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, यह भी पूछेंगे इनसे, क्योंकि अधिवक्ता हैं तो अधिवक्ता देश की रीढ़ होता है, हड्डी होता है। अधिवक्ता क्रांतिकारी है, क्रांतिकारी सोच के हैं। भगत सिंह, सतगुरु, ये आक्रामक अधिवक्ता हैं, अच्छी सोच नेक इरादे के साथ आए हैं और समाज में कुछ अच्छा करने के लिए, अपने लिए तो इन्होंने कर लिया, लेकिन मैंने बातचीत हो रही, कहते अब पहले देश के लिए कुछ नहीं कर सके, अब लाइफ देश के लिए गुजारेंगे, समाज के लिए। तो मैं सैल्यूट करता हूँ, इनकी सोच बहुत अच्छी है। pardeepdala जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है haryananews24 पे। आप जैसे लोग आते हैं, बातचीत करते हैं, बड़े बड़ा अच्छा लगता है। तो समाज को कहीं ना कहीं एक दिशा देने की कोशिश कर रहे हैं। आप तो अपनी लाइफ अच्छी खासी जी रहे हैं, लग्जरी लाइफ, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। आपके बेटे सेट, बेटियां सेट, आपका परिवार सेट, आप अच्छे खासे अधिकारी से रिटायरमेंट हैं। तो फिर मैं जानना चाहूँगा क्या दिक्कत लगी, क्यों क्यों सुधारना चाहते हो समाज को? आराम से अपनी लाइफ जियो, अच्छे बड़े बड़े पिकनिक घूमो, देश विदेश में सफ़र करो, अच्छा खासा पैसा है, अच्छा रिटायरमेंट पे पैसा मिले, अच्छी आपको सैलरी मिलती है महीने की, क्यों सुधारना चाहते हो? क्या जरूरत आपको समाज को सुधारने की?
बहुत धन्यवाद लांबा साहब।
आपने कई बातें बता दी हैं कि अधिवक्ता के बारे में भी बताया, मेरे बारे में भी बताया। बहुत धन्यवाद आपका कि यहाँ तो जो पत्रकार या जिनसे भी मेरा अब तक मैं देख पा रहा हूँ कि वो कुछ एजेंडे पर ही चलते हैं कि इस नेता का इस बात से वो खुश होगा तो वो करनी है, इससे खुश नहीं होगा तो वो नहीं करनी है। तो थोड़ा सा मेरे बारे में मैं बताना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि मेरा मंदोली गांव है और मैं पाँचवीं में भी मेरी मेरिट थी। मैंने उन्नीस सौ तिरासी में आठवीं की मंदोला स्कूल से, उसमें भी मेरी अस्सी परसेंट मेरिट थी, सरकारी मंदोला स्कूल से की।
सरकारी विद्यालय ना,
उसके बाद मैं डीआर के स्कूल से दसवीं करी, वहाँ भी मैं मेरिट स्टूडेंट था, बोर्ड पे नाम लिखा हुआ है। उसके बाद मैं हिसार चला गया, दयानंद कॉलेज हिसार। वहाँ मैं छात्र राजनीति में सक्रिय था, साइंस का विद्यार्थी था और मैं छात्र नेता, डायरेक्ट इलेक्शन 89 में मैं छात्र नेता चुना गया। एकेडमिक काउंसिल का मैं मेंबर भी रहा कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का। और गांव में मुझे, मेरा गांव मंदोली में गौरव पट पे नाम भी लिखा हुआ है। गांव में भी मुझे ऐसा मानते हैं कि भाई एक पढ़ने, पढ़ने वाला अच्छा हमारे का एक होशियार लड़का है प्रदीप।
वो भी जमींदार घर से, मतलब मध्यम वर्ग से और किसान फैमिली से, और वो भी सरकारी विद्यालय में फौजी परिवार से निकल कर यहाँ पहुंचे हैं।
बिल्कुल। और उसके बाद मैंने हिसार में ये देखा कि मैं स्टूडेंट साइंस का था, लेकिन मैं पॉलिटिकल सोशल ये चीज़ें पढ़ता था और वहाँ भी मुझे ऐसा लगता था कि समाजवाद की बात हो, कोई और बात उस पर हावी ना हो। मैं इंटेलिजेंस ब्यूरो में लगा, जूनियर लेक्चरर लगा haryana में। अल्टीमेटली उन्नीस सौ सत्तानवे में मैं यहाँ जेई टेलीफोन लग गया दादरी में, और तब से मैं दादरी की हर चीज़ से वाकिफ़ हूँ, क्योंकि टेलीफोन डिपार्टमेंट था, ये देखता था कौन सा नेता है, क्या है, सभी चीज़ें मैं देख पा रहा था। ज़्यादा बदलाव सोच में तो तब भी था, लेकिन मैं लोगों के बीच में और मेरी बेबाक तरीके से बात को कहने के लिए, इन दादरी के नेताओं से मुकाबला करने के लिए मैंने एलएलबी की, ताकि समाज में मैं अपनी चीज़ को बेबाक तरीके से कह पाऊँ। सरकारी नौकरी में मेरे पास कई बाधाएं थी, सभी चीज़ों को मैं देख रहा था दादरी की। और उसके बाद मैं चौदह पंद्रह में जो ये गुड्डू और जो ये इनके साथी जो करते थे, संजीव गोदारा वकील, वीरेंद्र डूडी वकील और इनके कई साथी, मुझे ऐसा लगता था कि जो काम विपक्ष को करना चाहिए, किसी को करना चाहिए, वो ये साथी मिलके कर रहे हैं, वो वकील कर रहे हैं।
वो वकील कर रहे हैं।
मैंने कहा कि मैं इस मुहिम का सहारा बनूंगा।
वो काम प्रशासनिक अधिकारियों का, नेताओं का काम था, वो वकील साथी कर रहे हैं दादरी में। ये पहला वाक्य देखने को मिल रहा है। जो अधिकारियों का, सरकार का, नेताओं का काम होता है, वो दादरी में वकील साथी कर रहे हैं। हमारे साथ pardeepdala खास बातचीत हुई मौजूद है, गांव से के रहने वाले हैं मंदोली के, और सरकारी स्कूल से पढ़ के ज़मीन से शिखर तक पहुंचे हैं ये। इनको ये भी सैल्यूट करता हूँ। कहते हैं सरकारी विद्यालय ख़राब होते हैं, पढ़ के अच्छे, ये सरकारी विद्यालय से निकले हैं, जीता जागता आपके सामने बैठे हैं। और मैं विदेशियों का सैल्यूट करता हूँ। मैंने अक्सर सुना था विदेशों में कि जो अपने देश के लिए जवानी में नहीं कर पाया वो रिटायरमेंट के बाद करते हैं, कोई जवानी में करता है, लेकिन देश के लिए भावना बहुत होती है उन लोगों में, और वो मरते दम तक कुछ न कुछ देश के लिए ज़रूर निकालते हैं, पाँच साल, दस साल, बीस साल। तो ये देश के लिए रिटायरमेंट हो चुके थे, अच्छी खासी पैसा, अच्छे खासी सैलरी, आपके बेटे सेट।
हाँ, मैंने
क्यों आई इस लाइन में, क्या करना चाहते हो, क्यों सुधारना चाहते हो? वो कहते हैं ना, हर घर में रावण बैठा, इतने राम कहाँ से लाऊं। अकेला pardeepdala, कहते हैं अकेला चना बाहर फोड़ सकता है, क्या pardeepdala दादरी को सुधार देगा?
लांबा साहब, मैंने इवनिंग में एलएलबी करने की कोशिश की थी जब मैं नौकरी में था। अधिकारियों ने मुझे परमिशन नहीं दी, ये देख के मेरा एटीट्यूड और वो सब चीज़ें देख के उन्होंने ये नहीं कि भाई तू तो बगैर एलएलबी ही हमारे से बहस करता रहता है, तो मेरे को एमबीए की परमिशन दे दी उन्होंने, एलएलबी की नहीं दी। मेरा सपना था एलएलबी करना, मैंने एमफिल कर ली उन्नीस सौ तिरानवे में कुरुक्षेत्र से, लेकिन मुझे इतनी खुशी कभी नहीं हुई जो इस डिग्री से हुई है, क्योंकि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, महात्मा गांधी, जिसको भी मैं फॉलो करता हूँ, जिसको भी मैं देखता हूँ, वो अधिवक्ता के रूप में वो आया है, अधिवक्ता के रूप में उसने अपनी इच्छाओं को पूरा किया है, अधिवक्ता के रूप में उसने समाज को दिया है और अपना आत्मसम्मान बचाया है, समाज का बचाया है और बहुत योगदान किया। तो मैंने कहा इससे अच्छी डिग्री नहीं हो सकती कुछ करने के लिए। और जो मुहिम यहाँ अधिवक्ताओं ने छेड़ रखी थी उसको मैंने इनको अभी बताया कि भाई आप अपनी प्रशासनिक लड़ाई को राजनीतिक लड़ाई तक लेंगे अब, कि जो ये प्रशासन के तक आप सीमित हो गए हो, इसका जिम्मेवार तो यहाँ के दादरी के नेता हैं। क्यों ना हम नेताओं को ये सबक सिखाएं, क्यों ना दादरी के नेताओं को ये बताएं कि आपकी वजह से ही प्रशासन ढीला है। एक उदाहरण देता हूं आपको, मैं अंतर्राष्ट्रीय विषयों पर, राष्ट्रीय विषयों पर, प्रदेश के विषयों पर, गांव पर, किसी भी किसान पर बहुत बैठकों में मैं बहस करता हूं। यहाँ दादरी के बहुत लोग जो मेरी बात सुनते हैं वो तर्क में मुझे ये मानते हैं कि भी pardeepdala से पूछ लो। मैं चला जाता हूँ किसी के पास भी, हर चीज़ में कई लोग मेरे, मुझे गूगल कहते हैं कि भी कोई बात अटकी pardeepdala को बुला लो। लेकिन मैं एक विषय पर अभी केंद्रित होना चाहता हूँ कि दादरी में डीसी महोदय ने अतिक्रमण की एक प्रक्रिया शुरू की।
कोई नेता छोटा बड़ा भावी वर्तमान भविष्य का बनने वाला नेता भूतपूर्व किसी ने भी एक लाइन ये नहीं बोला कि ये अतिक्रमण ठीक है या गलत है। ठीक है तो हौसला बढ़ाओ और अगर गलत है तो उसको रोक दो।
डाला साहब ऐसे कैसे रोक देंगे? अरे भाई नेताओं के लोगों ने तो कर रखा है कब्जा दादरी की जमीन के ऊपर। अरे भाई किसी न किसी रूप में किसी न किसी पार्टी के लोग ही हैं वो, तो ऐसे कैसे नाराज कर देंगे अपने कार्यकर्ताओं को? ऐसे कैसे शाबाशी दे देंगे बताओ डीसी साहब को? अगर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ये तो आप कह रहे हैं अच्छा काम कर रहे हैं, जिन्होंने कब्जा नहीं कर रखा वो कह रहे हैं, अधिवक्ता कह रहे हैं, अच्छे इंसान है वो कह रहे हैं, तो नेता कैसे बोल देंगे? कल पब्लिक के अंदर जाना है, पब्लिक से वोट लेने हैं, तो ऐसे कैसे बोल देंगे वो? वो तो कहते हैं अपना काम बनता है और बाढ़ में जाए जनता।
चलो मैं आपकी बात को वो अच्छा नहीं बोले तो बुरा बोल दो, बुरा बोल के रोक दो, कुछ तो कहो। मेरा ये है कि मैं अपने स्टेटस पे भी ऐसे ही रहता हूँ कि बुगला भगत मत बनो, दादरी की जनता को बेवकूफ मत समझो, या तो इस काम को ठीक बताओ या गलत बताओ। क्या इतने चालाक और इतने बुगला भगत दादरी के नेता हो गए, एमसी से लेकर विधायक तक, पुराने नए सारे, कि ऐसे देख रहे हैं कि अगर बोलने में फायदा होगा तो बोल देंगे, नुकसान होगा तो उस तरह बोल देंगे। अरे ऐसा दादरी की जनता को क्या बेवकूफ समझते हो? मेरा एक प्रण है लांबा साहब, आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ, राजनीतिक जागरूकता दादरी में फैला दूंगा, मेरे पूरे ज्ञान को प्रयोग कर दूंगा, मेरी पूरा ज्ञान यहाँ लगा दूंगा। मेरा मकसद रा-, दादरी की जनता को राजनीतिक रूप से जागरूक करना है। कोई दादरी में पैसे बांट के वोट लेना चाहता है, कोई डरा के वोट लेना चाहता है, राजनीतिक जागरूक हो जाएंगे, हम अधिवक्ता सबका डर निकाल देंगे, अपनी मर्जी से अपनी समझ से वोट डालेंगे, दादरी के लिए वोट डालेंगे, किसी पार्टी से नहीं है, कोई पार्टी का एजेंडा नहीं होगा। जो दादरी का होगा, दादरी के हित में होगा, वो हमारे साथ होगा, जो दादरी के हित में नहीं होगा वो खिलाफ होगा, उससे हम लड़ाई लड़ेंगे, और जो साथ होगा उसको साथ देंगे, आगे बढ़ाएंगे। ऐसे बिल्कुल नहीं करेंगे कि दादरी में, पूरी दादरी में एक अधिकारी अतिक्रमण हटा रही है, कोई बताने वाला नहीं है गलत है कि ठीक है, नहीं, या गलत बताओ या ठीक बताओ, ठीक है तो शाबाशी दो, गलत है तो उसको रोक दो। ऐसे दादरी की जनता को नंगे मत करो, आप जी रहना मत करो।
pardeepdala जी, pardeepdala जी, मैं एक बात जानना चाहूँगा, सत्तर साल हो चुके दादरी को, आज तक के मुझे तो ऐसा कुछ लगा नहीं दादरी में कोई डेवलपमेंट हुआ है। पहली बार कोई नेता नहीं बना है, सत्तर साल से कोई ना कोई नेता तो बनता आ रहा है। तो क्या लगता है इस दलदल में इस गंद को इतने झटके से साफ किया जा सकता है? और हाँ ना, मैं एक बात और जानना चाहूँगा, अगर सही इंक्वायरी हो, लोग कहते हैं सिरे से, तो दादरी में haryana प्रदेश का सबसे बड़ा भ्रष्टाचार निकल सकता है। लोग कहते हैं पूरे haryana के सबसे बड़ा घोटाला दादरी के अंदर निकलेगा, क्योंकि नया जिना है, हजारों करोड़ रुपए आए हैं, कहते हैं से ढंग से लग नहीं रहे, काम हो नहीं रहे। तो आपका क्या कहना, वास्तव में इतना बड़ा कुछ गड़बड़ झाला निकल सकता है अगर सिरे से जांच की जाए तो? कुछ
मैं लांबा साहब दादरी के बारे में बहुत पढ़ा है मैंने, जो कमी थी वो भी पढ़ी है, बड़ी विभिन्न प्रकार की किताबें पढ़ी हैं। पूरा मेरा दो घंटे का इंटरव्यू कर लेना आप। दादरी को ग्यारह सौ इक्यानवे से लेकर सांगू धाम झाड़ू सिंह सरदार से लेकर आज जो विधायक हैं, आपको पूरा ऐसे बता दूंगा कि जैसे रामायण बता दी जाती
तो कमी उन विधायकों की तो है, जनता बार बार वोट देते, जनता की भी तो कमी है, उन लोगों को चुन लेती
और भ्रष्टाचार की बात है, वो मेरी लड़ाई का एक हिस्सा है। मैं राजनीतिक जागरूक करना चाहता हूँ, राजनीतिक जागरूक हो जाएंगे, अच्छा नेता चुनेंगे। भ्रष्टाचार तो उनमें से एक चीज़ है, चुटकियों में ख़त्म कर देंगे भ्रष्टाचार तो। उसके बाद भी कई चीज़ें हैं, सुविधाएं हैं, दादरी के लोगों की सोच को ऊंचा कर देंगे। भ्रष्टाचार तो बहुत छोटी लड़ाई है, ये मैं सौ परसेंट आपको आश्वासन दिलाता हूँ, ये मैं करके दिखा दूँ।
साहब खाली खाली नेताओं को दोष मत दो आप, जनता की कमी भी उतनी है। चुनता कौन है? जनता जनार्दन तो चुनती है, तो कमी उनकी भी है, जनता जो देख रही है दादरी की। खाली नेताओं की कमी क्यों बताते हो? वो तो आएंगे ना, वो तो साम दाम दंड भेद करेंगे आके यहाँ पे, उनका तो काम है वोट लेना, साम दाम दंड भेद करना और फिर अपनी कुर्सी पे काबिज होना। क्यों देते हो आप वोट बार बार? क्यों देती है आपकी दादरी की जनता वोट? अच्छे आदमी को क्यों नहीं चुनते आप?
हमने दादरी विचार मंच बनाया है, उसमें सौ डेढ़ सौ आदमियों को जोड़ा है, पार्क में भी उनको संबोधित किया है, ग्रुप के माध्यम से उनको जागरूक करता रहता हूँ। बिल्कुल नहीं चुनेंगे ऐसे नेताओं को जिसका बाद में ये लगे, बिल्कुल नकेल डाल देंगे दादरी के हर नेता को। वो चुना गया तो उसको गली गली में वायदा करना पड़ेगा, अंडर रिकॉर्डिंग सभी की गवाही में कि ये ये काम मैं कर दूंगा, ये काम उसको करना ही पड़ेगा, चाहे हमारे मंच से हो।
वादा तो टूट जाता है।
वादा टूटेगा तो फिर पब्लिक के सामने लाएंगे। सतत प्रयास रहेगा कि नेता ऐसा चुन देंगे जो वादा तोड़ नहीं पाएगा। जनता और नेता में सामंजस्य बिठा देंगे। मिशन के रूप में निकले हैं, कोई एजेंडा नहीं है, किसी पार्टी से कोई मतलब नहीं है, किसी नेता के ढोलकिया नहीं हम। दादरी के आयाम बदल देंगे। राजनीति दादरी में ये होगा, ये राजनीति होती है दादरी में। किसी को जब अब जैसे लगता है कि दादरी में डीसी चला जाएगा, एसपी चला जाएगा, तो एक दादरी में एक्टिव, एक्टिविस्ट की टीम है बहुत जबरदस्त, जितेंद्र जटासरा, संजीव तक्षक, संजीव गोदारा, कितने और नाम मेरे भाइयों के, वीरेंद्र डूडी, कितने नाम कि वो लोग दादरी के अफसरों को नकेल डाल रहे हैं, सिटीजन चार्टर लगवा दिया। दादरी में प्रशासनिक भ्रष्टाचार को बड़े कम स्तर पे ले आए हैं वो लोग। कोई आदमी ये नहीं कहता वो मेरे से पैसे मांग रहा है।
जो हो गया उसका हिसाब लेगा कौन? भ्रष्टाचार जो हो चुका है इन पाँच साल में और पिछले पाँच साल में।
मेरा मकसद न उसका हिसाब लेना है, आगे बढ़ना है। हम राजनीतिक गंदगी को साफ करेंगे, भ्रष्टाचार में जो चीज़ें हैं वो बड़ी छोटी करेंगे, उनको अच्छा नेता चुनेंगे। दादरी का एमएलए बनने से उसको दस बार सोचना पड़ेगा कि दादरी का चुनाव इस बार बहुत कठिन है, आपको लोगों की बात पे आना पड़ेगा। बड़ा शिविर में सड़ चुकी है दादरी, बड़ा गंदा पानी पी चुकी है, शिक्षा का बुरा हाल। ऐसे दादरी के वोटर कमजोर नहीं है।
क्राइम भी तो बता दीजिए।
हद हो गई है। गैंग, दुकानदार गैंग में जूझ रहे हैं, वो गैंग ये गैंग। दादरी को साफ सुथरा कर देंगे। दादरी में जो राजनीति करेगा उसको लगेगा कि साफ सुथरी राजनीति चलेगी, गजब की राजनीति चलेगी। आप भी गवाह होगे इस बात को, पूरा शहर गवाह होगा।
क्या फिलहाल विधायक से कितने संतुष्ट हैं? इससे पिछले विधायक साहब कितने संतुष्ट थे और उससे पिछले भी satpalsangwan जी थे, उनसे कितने? हम पंद्रह साल की ले लेते हैं। क्या वास्तव में आपकी आशाओं पे खरे उतरे हैं? जनता की आशाओं पे ये विधायक खरे उतरे हैं? और नगर परिषद चेयरमैन है, नगर पालिका जो आपकी है।
देखो जी, अपने समय अनुसार जो जो आप नाम ले रहे हो या जो नाम आपसे छुट गए हैं, उन्होंने परिस्थिति समय अनुसार अच्छा ही किया होगा। मैं तो ये नहीं कहता कि उनकी नीयत बुरी रही होगी, लेकिन वो कर नहीं पाए। वो अयोग्य थे, उनकी सोच में कोई कमी थी, अपने घर भरने में ज़्यादा लगे हुए थे। और मैं किसी भी नेता को मेरे दस में से दस नंबर नहीं दे सकता और न मैं किसी का ये नाम ले सकता, क्योंकि मेरा इतना कद नहीं है। जब तक मैं साबित नहीं कर लूँगा अपने आप को, मैं किसी पे उंगली नहीं उठाऊँगा। मैं खुद अपने आप को साबित करके दिखाऊँगा, हमारे विचार मंच को साबित करके दिखाऊँगा, तब मैं एक एक की बखियाँ उधेड़ दूँगा आपके आगे कि किसने क्या किया और किसने क्या किया। पहले हम करके दिखाएँगे, फिर कमियाँ निकालेंगे। आपके माध्यम से भी मैं ये कह रहा हूँ कि कोई भी आपको लगे कहीं मिले, जिसका कोई सहारा ना हो, जिसको कानूनी मदद की अड़चने, मतलब वो ये कि कैसे मुझे सरकारी मदद तो मिल नहीं रही है, उसको हम फ्री में केस लड़ देंगे। उसके साथ अन्याय हो रहा हो तो हम उसके लिए बिल्कुल तत्पर हैं। मैं एक नहीं हूँ, हमारे बीस तीस चालीस वकील हैं जो उसके लिए खड़े हो जाएँगे, सुप्रीम कोर्ट तक लड़ देंगे। कोई भी आप मुझे बता देना, समाज में खुला आइए, मैं बता रहा हूँ कि कोई हमारे पास आए, हमारा खुला चैम्बर है, खुली हमारी सोच है, हम उसके साथ हैं जिसके साथ अन्याय हो रहा है, वो चाहे कोई भी हो और किसी भी प्रकार का अन्याय हो।
तो कोई ऐसा ही है, पीड़ित है, कमज़ोर है, शोषित है, कोई भी हो, पैसा नहीं है, वास्तव में पीड़ित है, तो तीस चालीस यहाँ अधिवक्ता हैं, वो यहाँ से लेके अपर कोर्ट तक, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक इनकी अच्छी खासी टीम है। फ्री ऑफ कॉस्ट उनको सहायता, कानूनी सलाह, उनका केस लड़ना, तो मैं सैल्यूट करता हूँ। शायद ही पूरे haryana में, पूरे भारत में इस तरीके के एक वकीलों का, अधिवक्ताओं का ग्रुप हो जो देश के बारे में भी साथ साथ शोषित वर्ग, पीड़ित वर्ग के बारे में भी थोड़ा थोड़ा सहयोग करता रहे।
मैंने कहा था कि जो भी दादरी की बात उठाएगा मैं उसके साथ हूँ, हम सारे उसके साथ हैं। गुड्डू भाई बोल्डली बात उठाता, हम उसके साथ हैं। और जो भी कोई भाई उठाना चाहिए, जो भी दादरी के की आवाज़ उठाए, दादरी को न्याय दिलाए, दादरी को सुंदर बनाए, हम उसके साथ हैं। क्यों हम किसी बात से डरे? हम न किसी पार्टी से डरते, न किसी आदमी से डरते। दादरी के लिए करेंगे, दादरी में राजनीतिक जागरूकता फैलाएंगे। आप
जिएंगे दादरी के लिए, मरेंगे दादरी के लिए, दिल धड़कता है charkhidadri के लिए।
आप भी गवाह बनोगे इस चीज़ के।
चलो, तो तो घर वाले, आपकी वाइफ क्या नाम है?
मेरी वाइफ नरेश कुमारी है और वो रानीला गांव से है। वो
तो वो, वो कहती नहीं है आपको? अच्छी खासी नौकरी से, अच्छे अफसर के पास से रिटायरमेंट है, आराम से अपने घर में टीवी देखिए, खेतों में घूम के आइए, कहीं बाहर विदेश विदेश में कहीं हिल्स पे घूमने चलें। आप कहाँ पचड़े में फंस गए, आराम से अपनी ज़िंदगी जिए। तो कभी आपको गुस्सा नहीं है?
और वो शिक्षा विभाग में है और डीपी है, मंदोला उसकी पोस्टिंग है।
हम्म।
और अंतरंग बातें तो जो भाई पति पत्नी की होती हैं वो, वो बता के तो मैं सबको बोर नहीं करूँगा, लेकिन भाई उनके सहयोग के बगैर तो कोई एक कदम मैं बढ़ नहीं पा रहा हूँ। और परमात्मा ऐसी धर्मपत्नी सबको दे, ऐसे बच्चे सबको दे। मेरी बेटी, अ, चंद्रपाल श्योराण है, असिस्टेंट लेबर कमिश्नर हैं, उनका बेटे हैं रविंदर, उनसे आई है और पीएचडी कर रही है गुरुग्राम। बेटा बैंक में पीओ है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में। बड़े अम, मेरी माँ भी है, उनकी मैं सेवा कर रहा हूँ। और भगवान ऐसा परिवार, ऐसे रिश्तेदार, ऐसा सबको दे। नहीं तो कहाँ ऐसा होता है कि मैं बिल्कुल आज़ाद हूँ, मैं कुछ भी करूँ उसमें मेरा साथ देते हैं। मैं दादरी के लिए जो कर रहा हूँ, अब मैं अंतर सभी बातें छोड़ के दादरी पे सेंट्रलाइज हो गया हूँ। मैंने हिसार कुरुक्षेत्र बड़े नारे लगाए हैं, छात्र राजनीति में रहा हूँ, दिल्ली भी मैं आंदोलन में रहा हूँ, लेकिन अब मैंने कंसंट्रेट कर लिया अपने आप को दादरी तक ही, कि यहीं पर मैं अपने जो बुद्धि है, मेरा शरीर है, हर एक चीज़ का सदुपयोग करूँगा।
और बाद में चुनाव लड़ेंगे, थोड़ा सा चर्चित चेहरा होने के बाद।
मैं चुनाव ल-, मैं लड़ सकता हूँ चुनाव, अग न तो मेरे को चुनाव लड़ने से परहेज है, न मेरा कोई साथी लड़े उसकी मदद करने से मुझे परहेज है। जो भी अच्छा लगेगा हमारे सभी साथियों को, पूरी दादरी को, उसको चुनाव कोई लड़ेगा तो भी 100% मदद करूंगा। और मैं भी कोई ये नहीं कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा पीछे से, ऐसे मैं भी लड़ सकता हूँ। हमारे सभी साथी बराबर हैं, कोई चुनाव लड़ने से नहीं घबराता, कोई मदद करने से नहीं घबराता। दादरी के लिए जिएंगे।
ये सब चुनाव लड़ने के लिए स्टंट कर रहे हैं खाली।
हाँ, ये ऐसा कह सकते हैं, ऐसा जनता नहीं कहेगी, नेता कहेंगे, नेता कहने लगे हैं।
मैं नहीं, ये जनता कहेगी बाद में। चलो अच्छा चलो ठीक है, मान लेते हैं ये कांटों भरा ताज है, जब कुर्सी पे बैठ जाते हैं ना, ये इस पे बैठ नहीं देती ये कुर्सी, बहुत कांटों भरा ताज है। इस पे बैठने के बाद पता चलता है रास्ते कितने कितने कठिन कठिन है pardeepdala जी। लेकिन चलो आप चुनाव भी लड़िए, शायद जीत भी जाइए, उसके बाद पता चलेगा दादरी को, जिले को या पूरे जो भी विधायक होता है उनको सुधारना कितना कठिन होता है। अच्छा, शादी कौन से सन में?
शादी मेरी उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी जी।
तो आपने जाके देखा या फिर मम्मी पापा?
हाँ, मतलब अरेंज था, और अरेंज होते कुछ ही दिनों बाद वह ऐसा लगने लग गया कि भाई ये तो मतलब भाई मुझे परमात्मा की उससे
ब, ब, बलि चढ़ाएंगे आप।
हाँ ये था, लेकिन कुछ ही दिनों बाद लग गया कि भाई ये ही मेरे को भुगत सकती है, और मुझे लगता नहीं था कि कोई ऐसी दूसरी औरत होगी जो भाई मेरे जैसे आदमी को हाँ परमात्मा उनको भाई अच्छा समय निकाले, उनका दीर्घायु करे। बहुत मुझे उनका बहुत
तो नरेश देवी जी आपको सैल्यूट करता हूँ, इन्होंने खुद कबूल लिया है pardeepdala जी ने कि ये ही जो धर्मपत्नी मुझे मिली है ये ही भुगत सकती है और नहीं भुगत सकती थी, परमात्मा ने मेरे लिए उतारी, मेरे को इतने दिन भुगता। अच्छा ये बताइए, कभी गाना भी गाया वाइफ के लिए?
हाँ, गाना तो नहीं गाया, लेकिन रागनी बहुत गाता हूँ मैं हाँ,
वाइफ के लिए। जब थोड़ा सा अनबन हो जाती है, आपस में गुस्सा हो जाते हो आप कभी अकेले में बैठे बैठे, या फिर वो कहती है कोई रूठ जाए तो को, कौन सी रागनी गा के मना?
वो सौ फीसदी घरेलू और शादी है जी, वो रागनी और ये मतलब उसको तो काम से उससे वो है, और कई कबार कर देता हूँ तो गुस्सा करके वो जो छोटा मोटा हो जाता है, लेकिन इतनी बड़ी मेरी रागनी चार चार कलियों की लक्ष्मीचंद की, तो वो मैं अगर उसको कोई भी गिफ्ट दूं तो पूरी नहीं सुन सकती, वो एक दो लाइन तो सुन लेती है।
थोड़ी सी, थोड़ी सी सुना दीजिए,
तो रसोई से उसको रसोई से फुर्सत नहीं है।
थोड़ी सी उनके लिए जो कभी आपने गाई है वो।
नहीं, उनके लिए तो मैं वो भगत सिंह वाली रागनी गाता हूँ कि भाई जैसे
नहीं, प्यार मोहब्बत भरी, मोहब्बत भरी रागनी आपकी पत्नी के लिए कभी आपने पेश की हो?
ना मोहब्बत मोहब्बत भरी तो मैं ऐसा कोई मतलब जो, जो वो मोहब्बत भरी रागनियाँ हैं वो तो मैं वैसे भी नहीं गाता हूँ। मैं समाज को जो एक रागनी उसके लिए मैं कहता हूँ कि तो आप मुझे इस तरह से मान लो, जैसे भाई सुदामा में जो हो गया था तो उसने बताया था कि भाई कृष्ण भगवान तो आपके दोस्त हैं, तो हमने किसी बुरे टाइम से और उससे नहीं घबराना चाहिए। तो मैं उनको वो रागनी समर्पित कर देता हूँ कई बार। <clears throat> सैम करो सो फिक्र पिया जी, इसमें दंग ताना केस, ओ टोटा नफा कर्म का हो से तने उलाना केस, तने उलाना केस। बुरा आए भला आए जो समाए, जिसकी पत्नी अच्छी है उस घर में टोटा नहीं आ सकता, बुरा टाइम नहीं आ सकता। धर्म पत्नी को मैं भी बहुत प्यार और बहुत सैल्यूट करता हूँ उनको।
बहुत प्यार करते हैं। और अच्छा, आप बहुत प्यार करते हैं उनसे।
आल बेचाल।
तो बाकी फिर ये जो लोग हैं ये प्यार नहीं करते मेरे ख्याल से। बाकी जो पति है अपनी पत्नी से वो प्यार नहीं करते, सिर्फ pardeepdala ही प्यार करते हैं अपनी पत्नी से। पूरे हिंदुस्तान में अकेले ऐसे ये पति है, ये बहुत प्यार करते हैं, बाकी कोई नहीं करता।
मुझे नहीं लगता जी कोई पत्नी से प्यार नहीं करता, मुझे लगता सभी करते हैं और उसके बगैर तो अधूरा है जीवन।
लेकिन बातचीत की, बड़ा अच्छा लगा आपसे बातचीत करेगा। बिंदास आदमी है आप, बिंदास दिल से बोलते हैं, सच्ची बोलते हैं, आत्मा से बोलते हैं और आपकी नेक इरादे, नेक नीति है दादरी जिला के लिए, दादरी वासियों के लिए। और आपकी पूरी टीम को सैल्यूट करता हूँ, अधिवक्ताओं को। और ऐसे ही आप निरंतर विकास कार्य करते रहिए दादरी के अंदर और अधिकारियों को, प्रशासन को, नेताओं को जगाते रहिए और गरीब आदमियों की यूं ही सहायता करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका कीमती समय लिया, आपका कोर्ट का समय है, बाहर दरवाज़ा खड़खड़ा रहे हैं लोग बार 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 बार, तो आपका कीमती समय लिया, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, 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 बहुत बहुत साधुवाद, शुभकामनाएं।
तो हमारे साथ ये pardeepdala जी खास बातचीत बने थे अधिवक्ता charkhidadri से। तो इस बारे में आप क्या सोचते हैं सभी इन बातों के साथ? मैं munnalamba, मेरे सहयोगी हिमांशु लांबा के साथ haryananews24। नमस्कार, जय हिंद।